हेलो दोस्तों मेरा नाम अज्योय आनन्द है जीनियस केरियर इंस्टिट्यूट पन्वाणी जिलामा होबा जो कि आपका है हरपालपुर रोड गैत्री मंदिर की बगल में ताच्पूर्ट ट्रेडर्स यह आपका हुए आप पता या नहीं की एड़र्ट मैं पिछले को समय से हूँ पन्वाणी में यहां पर मैंने बहुत सारे बच्चों से बातचीत की है आसपास के गाउं से आने वाले बच्चों से भी बातचीत की मिलाखात की उनके गारी जाने से मिलाखात की बातचीत की यहां पर जितना मुझे पता चला है जितना मैंने जान पाया हूं तो education का उतना अच्छा scope नहीं है मतलब बच्चों की पढ़ाई दिखाई पर जो schools हो गई है या फिर education उतना अच्छा उनको quality नहीं मिल पा रही है और यहां दूसरी समझ से क्या है कि 90% यानि कि 90% बच्चे हो क्या है हिंदी मीडियम के हैं उनको बहुत जाबा दिक्कत होती है English सीखने में English बोलने में बच्चे जो यहां से 11 ए 12 पास करके कहीं बाहर जाएंगे किसी भी एक्जाम की तयारी करेंगे तो वहां पर जरूर नहीं है को उनको हटी इंग्लिस से हिंदी में बताई जाए तो उनको कहिना है कि थोड़ा बहुत English भी आना बहुत जरूरी है यहीं पर आरे मार्केट वहीं मैंने बहुत सारे मार्केट को आनलाइज किया है टीचर से मुलाकात बात किया जो बच्चो आल्रेडी कोर्स कर रहा है एक तरीके का कॉंसेप्ट यहां पे चल रहा है मैंने देखा है मात्र साथ दिनों में सीखिए धारा प्रवाह इंग्लिस बोलनों यानि कि धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलना यानि कि वो टीचर क्लेम कर रहा है कि वो आपको साथ दिनों में fluent English सिखा देगा तो यह possible है नहीं साथ दिनों में अगर कोई बच्चा इंग्लिस बेग्रांड का नहीं है अर्था कि वो हिंदी माध्यां का हिंदी मीडियां का तो साथ दिनों में धारा प्रवाह अंग्रेजी नहीं बोल सकता कभी भी नहीं बोल पाएगा अगर आपको कोई भी स्कीम इस तर आपको साथ दिनों का कॉंसेप्ट देते हैं कि साथ दिनों में आपको धारा प्रवाह गए जी होलना सिखा देंगे यानिकि दो महिने में आपको समझ दाम का लौजिक्स समझना कि यानि कि दो आजार प्रवाह आप से लेंगे और अंगली सिखा देंगे लेकर आपने कितने लोगों में पहले से इंगले से स्पीकें पॉर्स कर रखा होगा लेकिन क्या आपने दो महिने में आपको से थोड़ा सा पॉर्सन बता सकते हैं बस कि यह चीजे होती है इसको 12 15 सेंटेंस कि नोट करा दिये स्याम कि सामधार जा रहा है कि साम स्याम स्कूल रहा है इस टाइक की 10-15 सेंटेंस लिखा दी हूग उसका हिंदी में अनुबात कर देते हों यह कह देते हूंग इसको आपके काम आएंगे और दो-चार concept ग्रामा के बता दिए ऐसे दो-चार आप दर्शीजे मिला के बता दिए तो इससे क्या होगा अगर आपको proper English बोलना सीखना है तो कम से कम हिंदी मीडियम के बच्चे को कम से कम एक साल तो देना ही पड़ेगा तो अब अगर आप एक साल एक हजार वपए एक महिने के हिसाब से देंगे तो आपके बारा हजार वपए तो लग जाएंगे ठीके लेकिन साथियों इस बार ऐसा नहीं होगा जीनियस के लिए इस्टिट्यूट पनमारी आपके लिए लाया है फ्री इंग्लिस स्पीकिंग क्लासेस आपको फ्री में इंग्लिस स्पीकिंग कोर्स कराया जाएगा क्लासेस चालों होगी हैं, बैचेस चल रहे हैं जल्दी से जल्दी आप लोग एनरोल कर सकते हैं पर डे आपकी MONDAY टु फ्राइड़े यानि कि सम्वच से सुक्रवाद आपकी एग घंटे की क्लास रहेगी वो प्रफर एक साल तक चलेगी प्रॉपर एक साल पर जिसमें आपको एक भी रुपया नहीं देना है प्रॉपर फ्री और कॉस्ट है देखिए आप जो भी सीख चुकी है वो बेटर है इसी English Speaking कोर्स के साथ साथ आपको basic communication skills कैसे बात करनी है प्रॉपलिक speaking क्या होती है communication skills क्या होती है personality development किसको कहते हैं कि यह हर एक चीज़ के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको दी जाएगी और इसका आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा यानि कि कि किसी भी तरह की फीस नहीं देनी पड़ेगी यह सब है free of cost आपको एगंटे का सिर्फ समय देना होगा अपना अगर आज हम सक्षम हैं तो हमें प्रयास करना चाहिए कि हम आगे वाले आने वाले प्लिडियों के लिए बच्चों को भी सक्षम बना दें हर चीज पैसे से नहीं होती है इंसान को लाल्ची उतना ज्यादा भी नहीं होना चाहिए कि आपके लालच के चक्कर में आने वाले बच्चों को अगर इस से अंदेकार में हो जाए वो सीख भी न पाए इंग्लिस लेंग्वेज बहुत जरूरी अंग्लेजी भासान है आप टीचर सी माल लो आप टीचर से मैं कह रहा हूंगा आपने हजार रॉपे फीस महीने की रख दी तो हर बच्चा कैसे सीख पाए गार बहुत कम लोग ने पाएंगे कैसे सीख पाए गार आपको दुर्वासा ध्यान देना चाहिए लेकिन वाज सबकी अपनी अपनी मर्जी है ठीक है दोस्तों स्टूडेंट्स मैं आप से कह रहा हूं पता आप लोग नोट कर लेंगे जिनियस केरियर इंस्टिट्यूट राजपूर ट्रेडर्स पन्वारी गायतरी मंदिर के बगल में है हरपाल को रोल कॉंटेट नंबर यानि की संपर्क सूत्र नोट कर लेंगे जिस पे आप कॉल करके किसी भी तरह की जहनकारी ले सकते हैं कॉंटेट नंबर आप नोट करेंगे एट सिक्स वन नाइन फोर सेवन टू सेवन एट फाइल यानि की च्यासी उनाइस श्यासी उनाइस स्यांतालेस सत्ताइस पचासी ठीक है दोस्तों देखिए मोटेव यह है मैं चाहता हूँ किस प्रदेश का इस देश का हर एक बच्चा सिक्षेत हूँ किसी भी परिवार का अगर एक बच्चा भी सिक्षेत हो जाता है तो उस परिवार का भविष्ट्य आने वाली साथ पोश्टों तक बदल जाता है साथ पुष्टों तक बगल जाता है मैं आपसे उमीद सिर्फ इतनी सी करूँगा कि आप जो भी मेरे से सीखेंगे यहाँ पर free of cost क्याने कि मुफ्त में वो आगे आने बाले बच्चों को भी free of cost ही सिखाएंगे आप उनसे कोई भी किसी भी तरह का प्यासा नहीं लेगे तो आप बेसक आ सकते हैं मैं आपको यसी ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको कानपुर में भी नहीं मिलेगी इलाबाद में भी नहीं मिलेगी राट में भी नहीं मिलेगी सिर्फ मुंबई में या कोटा में या दिल नहीं में है ठीक है दोस्तों आप यहां पर आके किसी भी तरीके की कांसिलिंग ले सकते हैं कि आपको में किस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए क्या सब्जेक्ट चूस करने चाहिए या फिर अभी आप बहुत परेसान हैं आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस दिशा में किस डायेक्शन में कौन सी जॉब के लिए आगया प्रोच करना चाहिए तो भी आपके बात कर सकते हैं आपकी कांसिलिंग भी फ्री और कॉस्ट र करने चीज अगर आपको करनी है तो क्या सब्जेक्ट पर ना होगा किस तरीके से परना होगा किस दिशा में आपको आगे बढ़ना होगा थाकि आप जैसे तकि निट की एक्जेम्स गरेंगे आप नीट की प्रफ्रेशन करेंगे तो आप डाक्टर बनेंगे मैट लेके आई बसकते उन लोगों को बच्चों किया बताने वाला नहीं होई आसकते हैं यह आप, कोई दिक्त नहीं पूद सकते हैं जो भी आप चाएं, जो भी आपकी समस्या है किसी भी तरह की मैंने प्रॉपर पढ़ाई की विए हैर एक प्रकार से मैं आपको बताने मैं सक्छा हूं हर एक प्रकार की कांसलिंग आपकी की जा सकती है मैंने खुद रिसर्च किया है पिछले पांच साल से human psychology पे human behavior पे तो किसी भी तरह की problems का solution आपे मिल जाएगा परिसान होने की ज़रूरत नहीं है अगर आप नहीं आ पा रहे हैं तो आपको contact number मैंने ले दिया इस पर phone करके भी आप अपनी समस्यां पर समाधान पा सकते हैं समस्या कोई भी हो सकती है contact number आप नोट कर लिया है आपने मैं एक बार और बता दूं आपको 8 6 1 9 4 7 2 7 8 5 ठीके दोस्तूं वाट्सेप भी है वाट्सेप पे भी आप अपने problem issues भेज सकते हैं या आप सीधे spot पे आके भी 1 2 1 clear out कर सकते हैं ठीके दोस्तूं हमें साथ मिलके आगे बढ़ना है ताकि अपने देश को अपने प्रदेश को आगे बढ़ाया सकता है लोगों को सेक्षेट करना है एज्यूकेट करना है उनको अवेर्नेस खेलानी यही मोटेव है यही उद्देश है मेरा अपनी बात को प्रया पर खतम करेंगे उसके पहले दो चार लाइनों में आपको पूरा कन्वर्सेशन बता दूं कि सोचता हूं जोपडी को महल कर दूं कि सोचता हूं कि जोपडी को महल कर दूं और इन बच्चों के नाम अपने कुछ पल कर दूं कि सोचता हूं जोपडी को महल कर दूं इन बच्चों के नाम अपने कुछ हसीन पल कर दूं बहुत दिनों से बंजर पड़ी है इस छेत्र की सिक्षा विवस्था सोचता हूं इस बंजर के नाम कुछ फसल कर दूं कर दूं